राम राम भाईयों और कैसे हो तुम सब अच्छे होंगे भगवान की किर्पा से हम घोडियों के लिए समान लेके आये नया जिसकी जो जरूरत थी वो भी लेके आये और एक्स्ट्रा भी लेके आये कुछ ये लेके आये अपनी सर्श्वती के लिए छोटा मोरा ये एक्स्ट्रा लेके आये हैं भोडियों के लिए जैसे गंगा है लक्समी है अगर जुरूरत पढ़े जाए तो यूज कर लेंगे इसको ये फिराक्य लेके आये हैं बहुत अच्छी है वाई मतलब ज्यादा तंग नह जोक लेगी बहुत नरम भी है और ये जो हम गदी रखते हैं या काठी पाते हैं गोडी के उपडर है बहुत नरम है वैसे भी जैसे में पसीन आजावा है पसीने को सोकने के लिए अच्छी रहीगी बिल्कुल एक्स्ट्रा ये वैसे है अपने पास पहले भी एक्स्ट्रा अब लेके आए है अगर ये बांदेंगे तो ये सोचेगी कि मेरी पैरों पर किसी ने किसी ने आथ लगा रख तो वह लात निचलाएगी बिल्कुल भी अगर ऐसे ऐसी चीज बांदें तो बच्छी के कि स्टार्टिंग में ऐसे ही सुरुवात करनी पड़ती है जब श्रीफ बिल्कुल श्यांत सबाव की रहती हैं बच्छी यां बिल्कुल भी कोई लात निमारेगी कुछ निए कि यह कांगा लेकर आएं बाई जैसे कि पूंच के आगे गर्दन के जो बाड़ों ते उनको साफ करने के लिए एक्स्ट्रा बाल उतर जाते हैं इससे अगर निच्चे पैर साफ करने के लिए इस साइड से उसको मतलों जैसे की मिट्टी इसके अंदर हा और जैसे बजरी भी फस जाती है पैरों में लंकरने लग जाती है गोडिया तो इससे असानी से निकल जाती हो बिल्कुल यहां से फिर साफ कर दो उसकर यह बुर्ष लेक पहले अपने पास छोटा था वैसे था तो गोडियों का स्पेशल वो इससे छोटा था थोड़ा ये और उससे अच्छा लेक्या ये ये फिराकी है एक्स्ट्रा लेक्या ये जो कि ये लगाम लेक्याएं वही जैसे कि अपनी गंगा थोड़ी सरारती है वह मतलब पहले वाड़ा अपना थोड़ा सिम्पल वाला था अब ये लेक्याएं उसके लिए स्पेशल एक्स्ट्रा ये वैसे है अपने पास पहले भी कहीं ये मतलब ये नहीं है कि जानबुज के पैसे लगाएं कई कोई बाई सोचे कि ये मारे पास ऐसा है वैसा ऐसा ऐसा कुछ नहीं है जिसके पास भी जैसा है सब के पास अच्छा है जो यूज में आई वही लेकर आना चीए ये लेकर आएं एक एक्स्ट्रा ये भी ये लेकर आएं बाई इसको सू ओर्डर बोलते हैं मतलग ऐसा कुछ नहीं कि ये जैसे पतला दिखाई देता है कि तूट जाएगा बिल्कुल भी नी तूटेगा जिससे लेकर उन्होंने पांच या छे साल की गरंटी बोला है कि वापिस कर देना अगर कुछ भी हो जाए तो जैसे कि कुछ भी कहीं से तूट जाए ये लोग बहुत अच्छ इसका बहुत टाईट हैं होगा नहीं एसे अपने आप जैसे हम लगाते हैं दूसरे वैसे जोडों में आफते हैं पितल लोग कई जैसे फोटो सूट करना तो अद्चिव लगते दिड़ी हॉए हाँ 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 फोटो सूट करते हैं जैसे वह और इसका कुछ नहीं है जितना भी हम इसको निचे सा रहेंगे तो उतना ही टाइट हो जाएगा यह यह देखो कि यह लेके आए हैं कलरा लगए हैं कलरा लगए हैं यह सरसोती के लिए गुंगरू लेके आएं बैरों पर बंदने के लिए प्योर पित्तल के हैं बिलकुल जैसे पित्तल तो बिलकुल बंदी हो गया अब तो लोह के लोहे के आने लग गए हैं यह दो जोडियां लेके आई हैं फाइदा क्या इनका इनका फाइदा यह है कि जैसे की कोई बच्ची है जैसे कि कुछ इस भी शोर को सुनते ही बाग जाती है पास नियाती अगर हम यह बांदे हर टाइम सोर रहता उसके पैरों में बिलकुल भी नहीं मतलब ऐसा कि किसी भी चीज से निड्रेगी फिर वो शांत सबाव की हो जाएगी अगर हम ऐसी जैसे कि यह था यह पैरों पर यह बांदे निच्चे तो वह लात निचलाएगी फिर यह सोचेगी कि मेरे को पकड़ रखा निच्चे पैरों से किसनी आएख कर देखा रहे है कि वसी तो इसका सिंगार यह सरस्वती का यह जालरी बई हमारे हर्यांने में तो जालरा बोलती है इसको जब सर्श्वती पैदा हुई थी उस टाइम लेके आए थी उसके लिए बहार निकाल ली थी वो एक ये लेके आए हैं भई एक ये गद्धी लेके आए हैं भई इसके निच्चे फिराकी भी है अटाइच ये देखो पाउं रखने के लिए जैसे पापा से उचल के निचड़ा जाता हुई इनके अंदर गद्धी का काम भी है और काठी का काम भी है दोनों है दोनों फाहिदे है इसके और नरम भी है ये बिल्कुल जहें पकड़ने के करें? पहले थी कंबल वाला कपड़ा ये देखो बिल्कुल मुलाएं कि जैसे पसीन आएगा उसको अपने आप सोफ ले गई और गंदा उने बाद आसानी से बहुत भी हो जाएगी है यह समान ले क्या है बाई बताईयो सभी के सभी कैसा लगा तुमको कुमेंट करना लाइक सब्सक्राइब ठीक है थैंक यू बाई लव यू